शरो मंगल मांगल ले शिवे शर्वार शादिके शने त्रम्ब के गोरी नारायनी नमोस्ते दे जैमादादी मित्रो आज हम चर्चा करेंगे सिंग रासी के साल 2024 के वार्शिक राशी फलकी की कैसी रहे होगी सिंग रासी की धन की स्वास्त की परिवार की इस्तती उनके दामपत्य जीवन की इस्तती साल 2024 सिंग रासी के लिए कैसा रहेगा दज बड़ी भविश्यवानिया वार्षी कुंडली के अनुसार सिंह राशी के जीवन में घटी दो रही है, वो 10 भविश्य वानियां क्या है, इसके बारे में इस कारिकरम में चर्चा करेंगे, सबसे पहले जितने भी सिंह राशी वाले जातक और जाति का इस कारिकरम को देख रहे हैं, सब को नव वर्ष की ह पूर्टी करें यह हमारी और से माता रानी से कामना चलिए सबसे पहले आप सिंग रासी की वार्षी कुंडली देखिएगा वार्षी कुंडली साल दोजार 24 में देखा जाए तो चंद्रोड केतु आपके धनवाउं में बैठें शुक्र और बुद्ध आपके केंद्र में बै राशी है मगा नक्षत्र के चार चरण पूर्वा फालगुनी नक्षत्र के चार चरण और उत्रा फालगुनी नक्षत्र के एक चरण से बनीवी यह राशी होती है सिंग रासी वालों के सबसे पहले पहली वहिश्यवारी के बारे में बात कर लेते हैं यानि स्वास्त के बा डरते नहीं सोतंत्र विचार धारा वाले व्यक्ति होते हैं बड़े से बड़े व्यक्ति से अपनी बात मनवाने का दम रखते हैं गलत बात किसी की बरदाफ सिंग रासी वाले नहीं करते हैं सिंग रासी वालों में अगर देखा जाए तो रिस्क लेने का फैक्टर होता है किसी भी काम कोई मुश्किल से मुश्किल काम सिंग रासी को देदो वो जट से पूरा कर देंगे सिंग रासी के अंदर देखा जाए तो इनकी सफलता की जो चाबी होती है वो इनका डिसिप्रिन होता है कि जीवन के अंदर सिंग रासी वाले कब उठना है कब सुना है कब खाना है कितने दिन काम करता है यानि इनके जीवन में एक कठोड डिसिप्रिन होता है जो इनको सफल बनाता है चाल साथ सब्ँखमराश वाले हमेजा अपने आपको फंडेट करते रहते हैं किताबते हैं पढ़ते रहते हैं जिससे कि先 की artist दूगोनी होती यानि कि इनको अच्छा खाता नॉलिज होता है साल 2024 में अगर देखा जाए तो कहीं न कहीं सूरी अगर देखा जाए तो आपके पंचम भाउं में बैठे हैं यानि चक्रवर्ती योग बना रहे हैं तो कहीं न कहीं देखा जाए तो साल 2024 के अंदर किसी RWA के इलेक्शन या मुक्या परदानी के चुनाव के अंदर आपको कोई नया पद मिल सकता है यानि सूरिय जो चक्रवर्ती योग बना रहे हैं वो आपको पावर या रुतबा दे सकती है साल 2024 के अंदर आपकी ख्याती दूर दूर तक फैलेगी आपके बड़े प्रभावशाली व्यक्ति अच आपका चक्रवर्ती राजयोग साल 2024 में बनना है सूरिय के कारण साती साथ साल 2024 में आपका पूरा फोकस सिंगरासी का हेल्थ पर रहने वाला है यानि जनवरी से लेकर सितंबर के बीच में अगर देखा जाए तो आपको थोड़ी सी हलकी चोट लग सकती है या फिर सिंगरा है यानि हेल्थ को ठी करने के लिए आप योगा एक्ससाइज आयर्योवेडिक पदती अपनाने वाले कुल मिला के देखा जाए तो हेल्थ में थोड़ा सा गड़बड है यह साल लेकिन कई ना कई आपका फिर भी फोकस हेल्थ पे रहेगा धनकी इस्टति के बारे में बात क जाए साधानन तयास सिंग रासी वाले वैसे खर्चीले स्ववाव के होते हैं टिप टॉप रहने पे खर्चा करते हैं कपड़े पे खर्चा करते हैं गयना पैनना पसंद करते हैं सोना चांदी लादना पसंद करते हैं तो उसमें भी खूब खर्चा करते हैं घर में इंटी तो सिंगरासी वाले खर्चीले सुबाव के होते हैं। साल 2024 के अदर देखा जाये तो अच्छा धन आप कमाने वाले भी हैं। और केटू दूतिस्थान में बैठे हैं यानि आप साल 2024 में अच्छा धन कमाएंगे और अच्छा धरम भी करने वाले हैं acerig में अच्छा द्रम संबंधी इंकम आपको प्राप्त होगी या विदेशी काम आपको सकता है यह विदेशी इंकम का लाब आपको मिल सकता है साल 2024 के अंदर अगर देखा जाए तो आपको धनका तो लाब होई रहा है सिंगरासी को साती साथ जमीन वाहान का भी लाब होगा यानि साल 2024 के अंदर प्रॉपरिटी से समन् tapped क्रेव इक्रे से भी सिंगरासी को अच्छा लाब नजर हा रहा है साती साथ देखा जाए साल 2024 में सिंगरासी वाले अपनी संतान को या तो वाहन देने वाले या विद्या पे मोटा खर्च करने वाले भी है यानि संतान पे धनकर्च भी होगा साथी साथ देखा जाए और पूरे साल आप अपनी ओवर रोल इंकम में से कुछ इस्सा निकाल के गरीबों की हेल्प भी करने वाले हैं कुल मिलाके देखा जाए तो काफी अच्छा आप इंकम भी आप जनरेट कर रहे हैं साल दोजार चौबिस के अंदर और ताफी इस्सा आपका खर्च भी हो रहा है साल दोजार चौबिस के अंदर सिंग रासी वाले ध्यान से सुनें पी नाम के लेटर यानि जिसका पहला अक् सकते हैं तो पी नाम का कोई भी व्यक्ति हो उससे आपको जबरदास लाब होने के योग नजर आ रहा है साती साथ देखा जाए धन के लिए अपरेल जून का महीना थोड़ा खर्चा वाला रहेगा बाकी 10 महीने आपके धन के लिए बहुत लाबकारी यानि साल दोजार चौ परिवारे में बात कर लेते हैं तो तीसरी घटना का संबंद सिंग रासी वालों के परिवारिक जीवन से यानि परिवार वाओं में शुक्र और बुद्ध बैठे यानि साल दोजार 24 के अंदर परिवार समंदी रुकईवे काम मांगली काम आपके बन रहे हैं यानि जनवर से समंदित आया तो प्रापटी आप खरीदेंगे या नई प्रापटी में आप जाने वाले घर का स्थान परिवर्तन अपने घर में जाने वाले यानि देखा जाए तो परिवारिक दृष्टी से साल दोजार 24 बहुत बहुत लापकारी है आप बात कर रहे हैं चौती घटन संतान को उच्छ सिखर में पहुचा देगा ये साल दोजार 24 क्योंकि मंगल का रोचक योग बन रहा है पहले हम छोटी संतान के बारे में बात कर लेते यानि एक वरसे 18 वर्ष के अंदर अंदर जिनकी उमर है उन संतान के बारे में बात करें तो विद्या या किसी संतान की रहेगी और 18 प्लस यानि बड़ी संतान के बारे में बात करें तो उनका भई सरकारी नोकरी या सरकारी प्रत्योगिता परिक्षा के अंदर अच्छे अंग मिलने वाले यानि सरकारी स्कूल इंस्टिूशन में एड्मीचन के योग आपकी बड़ी संतान के बनते है साथी साथ साल 2024 में वाहन के योग भी आपकी संतान के बनते हैं तो कुल मिलाके सिंग रासी की चाय छोटी संतान है बड़ी संतान है साल 2024 बड़ा लापकारी है आप बात करें नौकरी भाओ के बारे में जो सिंग रासी वाले नौकरी करते हैं उनके लिए ये साल कैसा रहेगा तो देखा जाए तो साल 2024 के अंदर देखा जाए तो नौकरी में बड़ा पद सिंग रासी को मिल सकता है या बड़ी जिम्मेवारी सिंग रासी को मिलेगी ऐसा योग मिल रहा है 37 साल 2024 प्रेशर वाला साल रहेगा बड़ा पद बड़ी जिम्मेवारी तो आपको मिलेगी लेकिन वर्क लोड भी बढ़ने वाला है प्रेशर भी चार गुना बढ़ जाएगा यानि साल 2024 में काम में आप बिजी रहने वाले हैं खास कर देखा जाए चून 2024 से दिसंबर 2024 आपक के लिए बहुत अच्छा है इसमें आपको अच्छा धनलाब होगा आपकी आर्थिक इंक्रिमेंट होगी और बड़ा पद का लाब आपको मिलेगा यानि नोकरी वालों के लिए यह साल बहुत अच्छा है आप छटी गटना के बारे में बात कर लेते हैं वार्ची कुंडली में राहु देने वाले पहले हम अच्छे के बारे में बात करें तो देखा जाये तो सिंग रासी का कोड़ से सभाज़ rend past जो डिसीजन है या कोड में पढ़े वह काम अठके विए काम जो सरकारी सरकारी काम आपके अटके कोर्ट से संबंदे सुप्रीम कोर्ट लेबर कोर्ट या आपके जो हाई कोर्ट में जो फैसला आना है तो कही ना कही साल 2024 में वो पेंडिंग काम आपके होते वे नजर आ रहे हैं सरकारी वाद विवाद पुराना धनका लेंदेन खतम होता हुआ साल 2024 में नजर आ रहा है क्योंकि अस्टम में रागु बैटा है बुरा देखा जाए तो साल 2024 में जो सिंग रासी की महिला है उनको hidden problem या या यूट्रेस से संबंदी problem या उनको infection की संबंदी problem प्रॉब्लम खासकर महिलाओं को ज्यादा रहने वाली है पुरुषों को 20% पुरुषों को रहने वाली है 80% महिलाओं को रहने वाली ऐसा योग बन रहा है या अस्टम बाहों में जब भी वार्षी कुल्ली के अंदर राहू आता है तो पाइल्स या infection यूट्रेस की प्रॉब साल 2024 बहुत ही अच्छा है पहला आपकी महनत का आपको बहुत अच्छा साल 2024 में परतिफल मिलता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि साल 2024 का टोटल अगर आप देखेंगे तो आठ अंक है और आठ अंक के स्वामी नया एप्रिये शनीदेव होते हैं तो कही ना कही साल 2024 में आपक कि सरकारी परिक्षा में आपको सपलता मिलेगी गौवर्मेंट से संबंदी इस्टिट्यूट में आपका नाम आएगा साती साथ आप शहर का नाम रोशन करने वाले यानि कि आपका आप नाम रोशन करने वाले आपकी परतिवाप बढ़ने वाली है साती साथ वाहन करिदने के के लिए बहुत लाबकारी रहने वाला मैं आप से पूछने जाओंगे कि आप गुरुजी से कब से जुड़े हैं और आपका अनुबब क्या रहा है गुरुजी से जुड़ने का मैं 2009 में गुरुजी के संपर्क में आया था और उस वक्त मतलब सिच्वेशन भाटी मतलब ठीक नहीं थी मेरी जॉब नहीं थी जॉब में बड़ी दिक्कत थी जो थी भी तो मैं गुरुजी के संपर्क में आया और उन्हों जैसे जैसे मुझे जो जो उपाई और जो जो मतलब वक्त बताया और जैसे-जैसे बताया वैसे वैसे मेरा उसी टाइम पर काम हुआ और उस वक्त से लेकर और अब तक मैं गुरुजी के टच में हूँ और मेरा बहुत अच्छा चल रहा है और मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि मैं इनके संपर्क में हूँ धन्यवाद बात करते हैं सिंग रासी के दामपत्य जीवन की सक्तम भाव में साल 2024 में सिंग रासी का शनी सक्तम में बैठा है यानि साल 2024 में दामपत्य जीवन में अच्छा बुरा दोनों प्रकार का फल आपको मिलेगा सबते पहले लव कपाल या प्रेमी प्रेमी का के बारे में बात कर ल पार्टनर की और से शादी में बहाने बाजी सुनने को मिलेगी या रुकावट या मना हो सकता है पार्टनर की तरफ से तो साल तो आपको अपनी कुंडली का विश्रेशन कराना पड़ेगा उसका नंबर मैंने नीचे दे रखा है तो प्रेमी प्रेमी का लब कपल को भई आपको जो यह का अफसर प्राप्त होगा यानि कि जो समी सप्तम में बैट हैं तो कभी गलत फेह माता पिता को लेकर पाट्नर के बीच में रहे की गहमा गहमी रहें कि अनबन आप दोनों के बीच में रह सकता यह पार्टनर साल 2022 में थो बिवार रह सकता है यानि कि दामपत्य सुक में कमी है चाहिए पतिफ़ी में बंडनी रही या पॉर्टनर आपका बिवार रहेगा है उसको कुल मिला के दाम. से लेकर मई दो जार 54 के अंदर देखा जाए तो हलका फुलका जनवरी से ही वाढ़ विवाद होना شुरू होगा इस तरह के पत्ती पत्नी में हो तो पहला तो वाढ़ विवाद की जड़ को बिल्कुल निकाल दे याद रखेगा वाढ़ वीवाद की जड़ जीर रूप ले सकता है तो कोशिस ये करे कि जनवरी से जो सिंटम्स मिले तो उसको वहीं पर आप काट दे याद रखिएगा जो misunderstanding पैदा होरी उसको दूर कर ले नहीं तो अब पस्ताय होत क्या जब चिडिया चुक गई खेद याद रखिएगा नवी घटना के बारे में बात करें तो नववम भाव में आपके ब्रस्पती बैठे है कही ना कही और ब्रस्पती वार्शी कुडली के अनुसार देखा जाए तो हंस योग बना रहे हैं तो कही ना कही फादर के लिए ये साल बहुत अच्छा रहेगा, फादर को कही ना कही से फंड का लाब होता हुआ नजर आ रहा है, साल 2024 के अंदर आपके पिता को पजधन का लाब नजर आएगा, साती साथ आप भी कुछ विद्या की स्टड़ी कर सकते हैं, या नया कोर्स कर स सकते हैं, नया कुछ सीख सकते हैं, अपने को अपडेट करने वाले हैं, साती साथ विदेश संबंदी आपकी यात्रा होगी, कुछ आप एक्जाम भी देने वाले हैं, कुल मिला के नववा माओं में जो ब्रसपती बैठे हैं ना, एक तो आपके पिताजी के लिए बहुत अ उन लोगों से जो सिंग रासी वाले अपनी दुकान, अपना फैक्टरी, अपना शोरूम चलाते हैं, तो देखा जाए तो व्यापार भाव के जो स्वामी हैं, वो शुक्र और बुद दोनों के दोनों केंदर में बैठे वे हैं, तो साल दोजार चौबिस में काम में बड़ परिवर्तन नजर आएगा, खासकर जनवरी से लेकर अगस दोजार चौबिस के बीच में बड़ा परिवर्तन नजर आएगा, कुछ लोग, कुछ सिंग रासी वाले नौकरी छोड़के व्यापार करने वाले हैं, कुछ लोग, कुछ सिंग रासी वाले एक व्यापार को कुछ सिंगरासी वाले अपनी एक और चेन खूलने वाले अपनी एक और फ्रेंचाइजी खूलने वाले याने की बड़ा परिवर्तन नजर आ रहा है जनवरी से लेकर दिसंबर दोजार चौबिस तक देखा जाए तो व्यपार के लिए वैसे ये साल ब्रिद्धी दायक वाला है तो मित्रो ये दस भविश्यवानिया ये दस घटना है वार्शी कुड़ी के अनुसार सिंगरासी के जीवन में घटित होने के योग बनते हैं तो इस कारेकरम में मित्रो बजितना ही मुझे दिज्जेजात जय माता दी मैं पंडित परकास जोट्सी का प्रोग्राम गच्चेना जब जाए वे देखती ती ऀंडी दीस में रोज देखती थी पर मैं सोचती थी किए सब बगवास मैं ने देखती फीर एक दिन मैंने मने सोचा कि बेटी की साधी नहीं नहीं उपा रही है चलो एक बार लाँ मैं अजमा के देख literary कि Пा जखनी कह और मैंने पंड जी को बहुत मानने लगी हूँ, उनका प्रोग्राम भी रोज देखती हूँ, तब से कोई पर समस्या ही नहीं है.